हाई गाईस करंट अफेर्स फंडा में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अभिशेक शर्मा और इस वीडियो में हम अप्रेल महीने की ओबिचुरीज कवर करेंगे यानि जिन भी महत्तपुन सक्सियत का निधन अप्रेल के महीने में हुआ है उन्हें जानेंगे इ इसके लिए आप 249 रुपीज पे कर सकते हैं और यह membership आपकी एक सारे के लिए वैरेट रहेगी इसमें आपको daily current affairs pdf, weekly pdf और monthly pdf के साथ साथ जो भी topic wise हम current affairs वीडियो बनाते हैं जैसे की appointments, obituries, books and authors, days and themes इन सभी की pdf आपको इसमें मिल जाएगी तो membership पाने का link आपको इस व वीडियो सेशन की, मौलाना वहिदुद्दीन खान जिनका हाल ही में निदन हो गया, ये एक परसिद्ध क्या थे, options आपके सामने हैं और correct answer होगा, option D, मौलाना वहिदुद्दीन खान who passed away recently was the renowned Islamic scholar, अरुन चोधरी जिनका हाल ही में निदन हो गया, किस केंद्रिय ससस्त्र, option A, अरुन चोधरी who passed away recently was the former chief of SSB, यानि ससस्त्र सीमा बल, रंजीत सीना जिनका हाल ही में निदन हो गया, किस एजनसी के पूर्व निदेशक थे, यानि डिरेक्टर थे, तो सही answer होगा, option C, So, रंजीत सीना, who passed away recently, was the former director of CBI, यानि Central Bureau of Investigation, और 2012 से ये 2014 के बीच में, CBI के director रहे थे, ददुदान गडवी, जिनका हाल ही में निदन हो गया, किस भासा के परसिद्ध कभी थे, सही answer होगा, option D, ददुदान गडवी, who passed away recently, was a famous poet of Gujarati, जग्दीश खटर, जिनका हाल ही में निदन हो गया, किस वहन निर्माता कंपनी के पूर्व MD थे, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option D, So, जग्दीश खटर, who passed away recently, was the former managing director of Maruti Sujuki India Limited, Maruti Sujuku के पहले friends, Maruti Udjyog Limited के नाम से जाना जाता था, जब ये government के अंडर में थी, 1981 से 2003 के बीच में, सर्वच्च न्यालाय के न्यायधीश, न्यायमूर्थी, Mohan M. Santan Godar, जिनका हाल ही में निदन हो गया, निकिस उच्च न्यालाय के मुख्य न्यायधीश के रूप में भी कारे किया था, ओप्शन्स आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन B, सो सुप्रीम कोर्ड जज, जस्टिस मोहन M. Santan Godar, who passed away recently, had also served as the Chief Justice of Kerala High Court, पंडित राजन मिश्र, जिनका हाल ही में निदन हो गया, किस घराने से जुड़े हुए थे, तो ये बनारस घराने से जुड़े हुए थे, पंडित राजन मिश्र, who passed away recently, was associated with बनारस घराना, दिगवेजे सिंग जाला, जिनका हाल ही में निदन हो गया, ये भारत के पहले कौन से मंत्री थे, तो ओप्शन्स आपके सामने हैं, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन डी, दिगवेजे सिंग जाला, who passed away recently, was the first environment minister of India, और ये गुजरात से MLA भी रहते, गुजरात की जो वांका नेर, कॉंसिटोंसी है, वहाँ से स्वतंतर पाइटी से थे पहले ही है, और इंद्रा गांधी की जब सरकार थी, तो उसके अंडर में ये पहले भारत के इन्वार्मेंट मिनिस्टर बने थे, डॉक्टर अरुन निगवेकर, जिनका हाली मेने दन हो गया, ये किस एजन्सी के पूर्व अध्यक्स थे, सई आंसर होगा, option A, साथी साथ ये पूर्वेकर के भी वाइस चांसलर रह चुके थे, सुमंगला, जिनने आप लीला नमूदरी पाथ के नाम से भी जानते हैं, इनका हाली में निदन हो गया, ये एक परसिद्ध क्या थी, सो सही आंसर होगा, option A, सो ये author थी, और मल्यालम लिट्रेचर में इनका काफी अच्छा योगदान रहा है, वामन भोसले, जिनका हाली में निदन हो गया, किस पेसे से जुड़े हुए थे, तो सही आंसर होगा, option C, वामन भोसले, who passed away recently was a film editor, कृष्णमूर्ती संथानम, जिनका हाली में निदन हो गया, ये एक परसिद्ध क्या थे, सही आंसर होगा, option C, कृष्णमूर्ती संथानम, who passed away recently was a non-nuclear scientist, और जो आपका 1998 में भारत द्वारा जो पोकरन में जो nuclear किया गया था, nuclear burst या nuclear experiment जो किया गया था, उसमें इनका काफी महत्तपुण योगदान रहा था, फरीद साबरी, जिनका हाली में निदन हो गया, किस पेसे से जुड़े हुए थे, options आपके सामने हैं, और correct answer होगा, option C, तो ये कवाली सिंगर थे, अमित मिस्त्री, जिनका हाली में निदन हो गया, एक अनुभवी क्या थे, तो ये friends, काफी veteran music composer रहे हैं, श्रवन राठोर, किसोड नंदलासकर, जिनका हाली में निदन हो गया, किस पेसे से जुड़े हुए थे, सही answer होगा, option B, तो ये actor रहे हैं, हिंदी मूवीज में भी आपने इनको देखा होगा, और माराठी मूवीज में भी ये, इन्होंने काफी काम किया है, प्रख्याद बंगाली कवी, शंका गोस, जिनका हाली में निदन हो गया, किस सम्मान से पुरुस्कृत व्यक्ति थे, options आपके सामने है, हाली में निदन हो गया, एक परसिद किस भासा के लिखक थे, तो ये फ्रेंट्स कन्नड लिखक थे, कन्नड राइटर थे ये, मैदावोलू नर्सिम्मा, जिनका हाली में निदन हो गया, किस बैंक से सम्मंदित थे, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option D, ये जो है, Reserve Bank of India के 13th governor रहा चुके है, कब से कब तक, 2 मई 1977 से, 30 नवंबर 1977 तक, छोटा ही कारेकाल राइन का, RBI के पूर्व डिफ्टी governor का नाम बताइए, जिनका हाली में निदन हो गया, तो सही answer होगा, option C, option D इसमें सही होगा, केसी चक्रबर्ती, तो केसी चक्रबर्ती जो है, ये 15 जुन 2009 से, 25 अप्रेल 2014 के बीच में, डिफ्टी governor रह चुके थे, RBI के, one of the deputy governors आप कह सकते हैं, रह चुके थे, केसी चक्रबर्ती, पूर्व राष्टपती, Walter F. Mondale, जिनका हाली में निदन हो गया, वे किस देश से थे, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option D, so United States के ये, उप्राष्टपती रह चुके हैं, Vice President रह चुके थे, सुमित्रा भावे, जिनका हाली में निदन हो गया, किस छेत्र से संबंदित थी, तो सई आंसर होगा, option D, तो film इंदस्ट्री से ये, संबंदित थी, और इनकी जो मोवी थी, कासव, इसे स्वर्ण कमल, अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था, नेशनल अवार्ड में, बची सिंग रावज, जो हाली में जिनका निदन हो गया, वे चार बार किस राज्य से सांसत थे, options आपके सामने हैं, और correct answer होगा, option C, बची सिंग रावज, who passed away recently, was a four-time MP from उत्राखंड, चार्ल्स चक गेस के, जिनका हाली में जिनन हो गया, किस कंपनी के संस्तापक थे, सही answer होगा, option B, चार्ल्स चक गेस के, who passed away recently, was the founder of Adobe, Helen McCrory, जिनका हाली में जिनन हो गया, किस छेत्र से संबंदित थी, सही answer होगा, option D, so film industry से संबंदित थी, और इनको आपने Harry Potter फिल्म्स में भी देखा होगा, Skyfall में भी आपने इनको देखा होगा, विने अगरवाल, जिनका हाली में जिनन हो गया, किस रिटेल स्टॉक ब्रोकिंग फिर्म के CEO थे, सही answer होगा, option C, विने अगरवाल, who passed away recently, was the CEO of Angel Broking Firm, एहमद हुसेन लाला, जिनका हाली में जिनन हो गया, किस खेल से जुड़े हुए थे, सही answer होगा, option D, एहमद हुसेन लाला, who passed away recently, was associated with football, और इन्होंने 1956 में, जो Melbourne Olympics हुए थे, तो इनमें जो भारत की होकी टीम थी, इसके ये मेंबर थे, और 1951 में जब भारत ने, Asian Games में गोल्ड जीता था, होकी में, तब ये उस टीम के सदस्य रह चुके थे, अभिनेता और कॉमेडियन विवेक, जिनका हाली में दिधन हो गया, किस फिल्म उद्योक से संबंदित थे, सही answer होगा, option A, तो तमिल मोवीज ये क्या करते थे, तमिल फिल्म इंड्रिस्टी से ये संबंदित थे, इतिहास के सबसे बड़े, पॉंजी इसकीमर का नाम बताईए, जिनकी हाली में, अमेरिकी जेल में बृत्ति हो गई है, सही answer होगा, option B, तो ये थे, बर्नी मैडओफ, इन्हें जो है, लार्जेस्ट पॉंजी स्कीमर बोला जाता है, ठीक है, और इनका हाली में जिधन हो गया है, पॉंजी स्कीम क्या होती है, बिल्कुल डिटेल में हमने cover किया हुए, अपने current affairs sessions में, काकराला सुब्बा राओ, जिनका हाली में जिधन हो गया, ये एक प्रसिद्ध क्या थी, तो ये प्रसिद्ध radiologist थे, और इनको पदमस्री अवार्ट से भी सम्मानित किया जा चुका था, या दरखेगा, जीवी जी कृष्णा मुर्थी, जिनका हाली में जिधन हो गया, वे पूरु में क्या रह चुके थे, तो ये पूरु में election commissioner रह चुके थे, तो अक्टूबर 1993 से सितमबर 1996 तक ये election commissioner है रही थे, प्रिंस फिलिप, जिनका हाली में जिधन हो गया, ने प्रिटी ससस्त्र बलो की किस इकाई में कारे किया है, ओप्शन आपके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, तो प्रिंस फिलिप, जो की Queen Elizabeth second के husband थे, इन्होंने Royal Navy में भी यहाँ पर कारे किया है, और वैसे इनका जन्व Greece में हुआ था, यह आप याद रखिएगा, और इनको Duke of Edinburgh का title इनको मिला हुआ था, सतीश कॉल, जिनका हाली में जिधन हो गया, उनका संबन्द किस छेत्र से था, तो इनका संबन्द Film Industry से था, योगेश प्रवीन, जिनका हाली में जिधन हो गया, एक प्रखात क्या थे, तो फ्रेंट से एक प्रख्यात हिस्टोरियन थे, इतिहासकार थे, फात्मा जकारिया, जिनका हाली में जिधन हो गया, किस पेसे से जूडए थी, तो ये Journalist थी, काफी Famous Journalist ये रही है, नोबल पुरुसकार विजेता इसामू आकासा की जापान का हाली में निदन हो गया उन्होंने किस छेतर में नोबल पुरुसकार जीता था तो इन्होंने फिजिक्स के छेतर में नोबल पुरुसकार जीता था चंद्रा नाइडू जिनका हाल में निजन हो गया वे किस खेल की पहली भारतिय महीला कमेंटेटर थी options आपके सामने है और correct answer होगा option B चंद्रा नाइडू who passed away recently was the first female Indian commentator of cricket राधेशाम खेमका जिनका हाल में निजन हो गया किस प्रकासक के अध्यक्ष थे सही answer होगा option A राधेशाम खेमका who passed away recently was the president of कीता प्रेस बच्चों की लेखी का बेवर्ली एटली क्लीरी जो की USA सी थी इनका हाल में जन हो गया आपको बताना है निमलिकित में से कौन सी बच्चों की किताब उनके द्वारा नहीं लिखी गई है तो चार options आपके सामने है और सही answer होगा option A ये इनके द्वारा नहीं लिखी गई है बाकी जो B, C, D ये तीनों इनके द्वारा लिखी गई थी आई होप आपको हमारा ये session काफी पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो like जरूर कीजेगा और साथ में friends आप सभी current affairs funda को telegram पर जरूर जोइन कर लिजे यहाँ पर regular video updates और current affairs related quizzes हम आप सभी ग्रेट डालते रहते हैं साथी discussion group में आप किसी भी question का solution यहाँ पर पा सकते हैं और दोस्तों यहाँ पर हमारे current affairs की playlist दी गई है इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ whatsapp and telegram पर share करें लाइक करें और comment करके बताईएगा कि यह video आपको कैसी लगी thank you guys